Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए mango yoghurt की एक recipe लेकर आए हैं, जो देखने में बहुत ही सुंदर होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और बनाने में उससे भी आसान है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनाएंगे इसको हम। सबसे पहले हमने दही को एक दो घंटे के लिए कपड़े में बांधकर उसका पूरा पानी निकाल लिया है। अब हम इस दही को चम्मच, विस्कर या ब्लेंडर किसी की भी सहायता से इसको अच्छे से फेंट लेना है और एक अच्छा सा इसका पेस्ट हमने तैयार कर लेना है। आपको जिसकी सहायता से इसको स्मूथ बनाना हो वैसे ही कर सकते हैं। अब हमने दूसरी तरफ एक आम ले लिया है और उस आम का हमने मिक्सी में गूदा निकाल के उसका पेस्ट बना लिया है। ये देखिए हमारे पास एक आम का पल्प है। इसको हम दही के अंदर मिक्स करेंगे अच्छे से, चम्मच से या विस्कर की हेल्प से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पूरी तरह से आम का जो पल्प है, जो गूदा है, वो दही के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरह से हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। ये हमारा mango yoghurt ऑलमोस्ट तैयार है। अब हम इसको गार्निश करेंगे। इसके लिए देखते हैं क्या करेंगे। एक बाउल लीजिए और उसमें हम अपने mango yoghurt को डालेंगे। इसमें हमने मीठा अलग से नहीं मिलाया है क्योंकि आम की मिठास अपने आप में ही बहुत होती है। लेकिन अगर आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद हो तो इसमें थोड़ी सी आप चीनी मिला सकते हैं या कंडेंस्ड मिल्क थोड़ा सा मिला सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ आम, आम के टुकड़े और ड्राई फ्रूट हम अपनी पसंद से, आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो उनको हम इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम लिए हैं कटे हुए बारीक। ये हमने कद्दू के बीज लिए हैं थोड़े से और थोड़ा काजू और थोड़ी सी काली किशमिश। तो इस तरह से ये हमारी mango yoghurt बनकर तैयार है। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और गर्मी के मौसम में जब तक आम है इसका मज़ा उठाए, इसका लुत्फ़ लें। वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में अगली recipe के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।